Hello friends, today India is celebrating 75th of Independence Day, अजादी का महाउत्सव, तो हर घर में तिरंगे का एक जो है, वो है कि हर घर में तिरंगा होगा, इसका मतलब है कि हर घर आजाद है, मैं तो चाहती हूँ कि हर आदमी के हाथ में तिरंगा हो, क्योंकि हर आदमी आजाद है, पर उस आजादी का मतलब ये नहीं कि आप जंडे को लेके, जिस जंडे के लिए 200 साल तक की लडाई लडनी पड़ी, दुनिया भर की एक कश्ट सहने पड़े, उसी जंडे को आप कच्रे में फिरंग दे, वो फेड हो जाए और आप उसे निकाले ही ना, एक सिस्टम है उसका रिस्पेक्ट करने का, क्योंकि व क्लिबरेट दे आजादी का महत सव, 75th Independence Day of India, I want and I wish की आजादी तो मिल गई, अब ज़रूरत है सोच की आजादी, freedom of thoughts, क्योंकि जब तक आप अपने thoughts में गुलाम रहेंगे, आप कभी भी आजाद नहीं हो सकते, अब ऐसे तो कभी नहीं होगा कि कोई आपको capture करके आपको ग ज़रूर आपको गुलाम बना लेंगे, तो freedom of thoughts, सोच से आजादी, आजाद सोचो, आजाद रहो और हमेशा आजाद रहो, ये मेरी कामनाए है, जहिन